जय माता दी। आज सवेरे पितृ विसर्जन के बाद कल से नवरात्र लगने वाले हैं दोस्तों। अभी शाम को हम बाज़ार गए कल मंदिर का सामान खरीदने के लिए। तो बाज़ार में तो इतनी रौनक थी, आठ नौ बज गया था, इतनी भीड़ थी कि
बहुत भीड़ है भाई।
सामान लेना ही मुश्किल हो गया था। गर्मी भी इतनी पड़ी थी, लेकिन बाज़ार में इतनी रौनक थी कि बहुत ही अच्छा लग रहा था। और ये देखो इतनी भीड़ लगी थी। और शाम को आठ बजे के बाद ही गए थे हम लोग कि बाज़ार में भीड़ होगी करके। आज मंदिर का सामान, पूजा का सामान खरीदने के लिए ले गए थे और पूजा का सामान हम लोगों ने खरीद लिया इतनी भीड़ में भी। आम के पत्ते भी खरीदने पड़े, आम के पत्ते भी <laughs> यहाँ पर। तो फिर हमने सामान खरीद के आ गए घर। ये बाज़ार की रौनक देख के तो बहुत ही अच्छा लगा हम लोगों को। त्योहारों के दिन तो बहुत खूबसूरत लगता ही है और शाम का समय है तो हमने फिर फल फ्रूट लिए, आ गए घर में। नहीं दोस्तों, राधे राधे, आप लोगों को सभी का मेरे चैनल में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज नवरात्रि का दिन है, आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो, आपके परिवार को मुबारक हो और आप लोग भी खूब अच्छे से मनाओ, खुशी से मनाओ। माता रानी का दरबार सजने लगा। मंदिर से शुरुआत कर रही हूँ सवेरे। आज अभी आठ बजे हैं लगभग और शायद काम करते करते तो दस ग्यारह बजे जाएगा, ग्यारह बजे से मुहूर्त है, तब मैं कलश स्थापित करूँगी। अभी थोड़ा इसकी जगह अगर देख रही माता रानी की और इसमें जो जमाएँगे हम लोग। बड़ा वाला लाएँगे शायद, एक छोटा है। दोस्तों, माता का दरबार सज रहा है। इधर ही पहले गणपति भगवान थे, अभी उनका विसर्जन हुआ तो उनके जगह में अब माता जी बैठेंगी नौ दिन तक और उनके लिए तैयारी चल रही है। सवेरे का समय है, हम दोनों माँ बेटी नहा धो के सबसे पहले तो मंदिर की सजावट कर रहे हैं, माता को बिठाएँगे और अभी ये जल्दीबाजी में है थोड़ा सा, फिर अपने ड्यूटी में जाएँगे तो बाद में मेरे को भी टाइम नहीं लगता है।
इधर ही तो रखी थी तुमने।
इस चक्कर में मैंने कहा थोड़ा सा काम वाम करवा दो। तो बच्चे लोग एक ही आदमी के एक बस का नहीं रहता है काम करने में। आ, मंदिर सजा दिया था उसने अच्छी तरह से।
ठीक है इधर को कर दूँगी बाद में शाम
सवेरे का अपना काम पूजा पाठ करके नौ दिन के व्रत पूरी रखती है मेरी बेटी।
नहीं नहीं ठीक है ठीक ज़्यादा लगा।
और इस नौ मैं तो पहला और लास्ट ही रखूँगी।
लग
और तो इसके चक्कर में मेरे को पूरा नौ दिन माता की सेवा करनी पड़ेगी घर में। इनको तो टाइम है नहीं। मैं फिर पूरा नौ दिन जोत जलेगी, मेरी अखंड जोत जलेगी। और माता जी के दरबार अब सजने लग गया है अच्छी तरह से। सबसे पहले तो हम कलश स्थापित करेंगे। कलश में सबसे पहले थोड़े से हम नीचे से चावल रखेंगे। कलश पूजा सबसे प्रमुख होता है इसमें। माता के नौ दिन तक इसको नारियल रखते हैं इसके ऊपर, कलश के ऊपर। इसको टीटा, टीका, एक सिक्का डाल के इसमें और पा, ये आम के पत्ते नौ या सात ऐसे करके नौ आम के पत्ते लगाए और इसमें थोड़ा चावल के दाने, एक सिक्का डाल दिया मैंने, एक सुपारी, फिर इसमें कलावा बाँध दिया और इसमें टीका ईका लगा के कलश तक, कलश की तैयारी होगी मेरी और नारियल बाँध के रख दिया। नौ दिन तक इधर ही रहेंगे ये, माता रानी का के साथ रहेंगी। और अब माता जी की पूजा के लिए अब जो भी हमने, मैं हर साल ज, ये जमाती हूँ। सबसे पहले तो मैंने एक कल्ली लाई थी, मैं ये बर्तन भी लाई थी और इसमें मैंने मिट्टी लाई, थोड़ा गमलों से साफ मिट्टी होनी चाहिए, साफ़ सुथरा करके मैंने जौ धो दिए थे पहले ही और धो के साफ़ सुथरा करके इसमें फिर अच्छे से दबा के रख दूँगी। थोड़ा पानी डाल के छिड़क के इसमें जौ तिल और थोड़ा फूल पत्ती डाल के इनकी भी पूजा होगी और इसमें अच्छे से अच्छे पिठा करके रख दिया। और नौ दिन तक खूब अच्छे से जौ जम जाते हैं मेरे। इसमें से अभी देखना रोज़ ही दिखाऊंगी। माता की पूजा रोज़ ही होगी। अभी प्रसाद नहीं बना मेरा, अभी प्रसाद बनाऊंगी। अभी टाइम नहीं लग रहा है, सवेरे से दिया बत्ती का टाइम हो रहा है, ग्यारह बजने वाला है सवेरे से लगे लगे, तो उसका भी टाइम होता है। और मेरा दरबार सज गया है, अब मैं पूजा करने जा रही हूँ माता जी की। अच्छी तरह से पूरा दरबार ये पूजा टीका पूरा मा, माता को नहलाया गंगा जल से, फिर उसको टीका पिठा करके आ, उनको बिठा दिया अपनी जगह पर। इनको सिंदूर पिठा और बिंदी लगा दिया, इनके चूड़ी श्रृंगार का पूरा सामान, सुहाग का सामान चढ़ा चढ़ाया। और मेरे गार्डन में गुड़हल का पे फूल लगा था, उस गुड़हल के फूल से माता जी बहुत प्रसन्न होती हैं और इनकी सेवा हो रही है और धूप से इनका पूजन हो रहा है और जोत जल गई है। ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तक का मुहूर्त था, तो तब तक मेरे लगे लगे हो गया। अब दिन भर तो थोड़ा सा करते रहूँगी जो भूला बिसरा होगा। और माता की सेवा तो करनी है नौ दिन तक। अभी पूजा पाठ कर रही हूँ, अपने हाथ से आरती कर रही हूँ सवेरे का टाइम। और सभी के घर में आज माता का स्थापना हो, हुआ होगा। और माता रानी नौ दिन तक सभी के घर में सेवा करना अपनी अच्छी तरह से। आप लोगों को बहुत वरदान देगी माता, खुश होके। जय हो माता जी, सभी की मनोकामना पूरी करना। पूजा संपन्न होगी, मेरी आरती होगी सवेरे शाम। अभी शाम को ढोलकी भी बजेगी, मेरे घर में ढोलक रखा है, उसको धूप में सुखा रखा है, उसमें मैं, मैंने चुनरी चढ़ा रखा है। सभी मेरे चुनरी ला के रखी हूँ यहाँ पर, सभी मेरे गाड़ियों में, गेट में सब चुनरी चढ़ा के रखती हूँ मैं। और अब पूरा मंदिर सज गया है, मेरा पूजा पाठ हो गई है, पूरा मंदिर दिखा रही हूँ। जय माता दी। आप लोग भी खुश रहो, प्रसन्न रहो, अपने घर में, अपने घर में प्यार से रहो, प्यार बांटो। माता सभी के घर में सुख शांति बरसाए रखे, बनाए रखे। साथ में मेरे कान्हा जी के भी दर्शन कर रो। बाय बाय, जय।